अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक और मज़े में। उम्मीद है आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। ये था संडे का दिन, मैंने आप लोगों को बाहर का व्यू दिखाया। तो संडे का दिन था तो बहुत ही खामोशी थी और मैं उठी और बेड वगैरह सेट किया। उसके बाद मैं अपने लिए नाश्ता बना रही थी। नाश्ते में बस मैं चाय बनाऊंगी और साथ में कप केक और बिस्किट, बस यही मेरा नाश्ता होगा। वैसे मैं पराठा नहीं खाती, जब हस्बैंड घर पे होते हैं तो तब पराठा होता है। वैसे नॉर्मली मैं ब्रेड या इस तरह बिस्किट वगैरह के साथ नाश्ता कर लेती हूँ। मेरा नाश्ता यहाँ पे रेडी है और अब मैं जाके नाश्ता करूँगी और साथ में मैं सूरह रहमान की तिलावत भी लगा के वो भी सुनूँगी और नाश्ता भी करूँगी, क्योंकि मैं हर सुबह सबसे पहले सूरह रहमान की तिलावत सुनती हूँ। यह तिलावत पे कॉपीराइट आ रहा था तो मुझे उसको मजबूरन म्यूट करना पड़ा, क्योंकि वीडियो मैंने एक दफ़ा अपलोड की तो उस पर कॉपीराइट आया तो मुझे इसको बंद करना पड़ा और दोबारा से मैं अपलोड करूँगी इस वीडियो को। सुबह उठ के मेरा कुछ भी खाने को दिल नहीं चाहता तो नाश्ता करते करते ये टाइम हो जाता है। और यहाँ पे नाश्ता करके मैं बालकन में आई थी और मैं ब्लैंकेट भी लेके आई थी धूप लगवाने के लिए। और देखिए कितनी खामोशी है संडे के दिन, ऐसा लगता है जैसे कोई भी यहाँ नहीं रहता। और ये था सेकंड डे, मतलब नेक्स्ट डे। आज भी धूप निकली थी, मंडे को भी तो बहुत ही अच्छी धूप निकली थी। और अभी आप लोग रश चेक करेंगे दूसरी साइड पे कि कितना रश है। संडे को कितनी खामोशी थी और आज देखे इतना ज़्यादा रश। यहाँ पे काफ़ी दिनों बाद काफ़ी दिनों बाद धूप निकली थी दो दिन से, तो मेरा मूड अच्छा था तो मैंने सोचा कि चलो चिकन ब्रेड पैटीज़ बना लेती हूँ। पाकिस्तान में भी मैं बनाती थी तो अभी मैंने सोचा मैं दोबारा से बनाती हूँ और आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी। बहुत ही मज़े के बनते हैं, आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है इसको। बहुत इजी सी Recipe है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बटर लेंगे टू टीस्पून और एक टीस्पून भर के मैदा लेना है वाइट सॉस बनाने के लिए। मैदे को अच्छी तरह भून के फिर इसमें हम दूध ऐड करेंगे। एक कप दूध लेना है और इसको अच्छी तरह मिक्स करना है ताकि गुठलियाँ ना बने।
और फिर इसमें चीज़ ऐड करना है। आपके पास मोज़रेला चीज़ है, चेडर चीज़ है, जो भी है आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने थ्री स्लाइस यूज़ किए थे, मेरे पास स्लाइस थे। अगर आपके पास क्रश है, जो भी है आप ले सकते हैं। और अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें आप नमक और काली मिर्च भी ऐड करें। मैंने पहले से चिकन बॉईल किया हुआ था तो वो भी इसमें मैंने ऐड किया एंड पे। और अब मिक्स करूँगी और बस फिर सॉस रेडी है हमारा। यहाँ पे मैंने ब्रेड लिए और उसको इस तरह शेप दिया। आप कब से करना चाहते हैं, गिलास से करना चाहते हैं, जो मर्ज़ी आप इस तरह शेप बना सकते हैं। इस तरह गोल गोल और जो इसके किनारे बचते हैं तो उसको हमने ज़ाया नहीं करना, उसके हमने क्रम्स बनाने हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने रेडी की हुई थी और यहाँ पे मैंने मैदा लिया था और उसको पानी में घोल लिया था। ना ज़्यादा पतला करना है, ना ज़्यादा थिक रखना है, बस नॉर्मल। और अब इस तरह करते जाएंगे आप। अभी मैं एक बना के आप लोगों को दिखा रही हूँ कि इस तरह बनाना है। इसके बाद जल्दी जल्दी मैं सारे बना लूँगी और इसको फिर जितना मुझे फ्राई करने हैं मैं फ्राई कर लूँगी, बाकी को मैं फ्रीज़ करके रख दूँगी। आप लोग बना के फ्रीज़ कर सकते हैं। मैंने बारह बनाए थे और थोड़ा सा चिकन था, ज़्यादा चिकन भी नहीं लिया था और ना ही बाकी चीज़ें, तो बहुत कम चीज़ों में बहुत ज़्यादा बन जाता है। तो ये देखिए मैंने सारे बना लिए और कुछ मैं फ्राई करूँगी और बाकी को मैं फ्रीज़ कर लूँगी। फिर जब दिल चाहेगा तो मेरे लिए इज़ी होगा, फिर उसको बस निकाल के फ्राई किया करूँगी। बहुत यमी बनते हैं, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रंची। तो आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करें और फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।